वार्निंग इस वीडियो कंटेंस सुपर आशुम कांटेंट नाच सुटाबल फर पीफल वो डोंट इंजोई सुपर आशुमनेस वार्निंग देख सकते हैं कि आज हमारे फ्रेम में हमारे साथ मिस्टर अमर कुमार सिंग है aka सुटर अनोंस रिटर्न और इनका भी यूट्व चैनल है तो हम लोग काभी दिरों से चैट कर रहे थे मिलने के लिए समय हो रहा था चुकि यह आयत हुए हैं बाहर से चट बीतने के बाद तो हम लोग यहां पे हैं आज बात्चीत के लिए दो दिन से हम लोग सास में हैं मैं अपने तरफ की कुछ आउट्डोर जो पूर्ट्स हैं जहां पे हम लोग भूमने के लिए जाते हैं यह निच्रल जो सीनरी सीन और पूर्ड्स हैं तो बहिया से मिलके बहुत ज्यादा अच्छा लगा है बहिया बिलकुल डाउंटूर्थ आदमी हैं बिलकुल नेचर फ्रेंडली हैं बहुत भाई के जैसे बिलकुल थे हमारे साहन मैं तो मिलने आने से पहले बहुत टेंसन में था कि बहुत बड़े इंसान है कैसे मिलेंगे कैसे क्या करेंगे बट जो बिहेवियर था और जो ट्रीट मिला हमें अनेस्पेक्टेट था मतलब एक दिन के रुकने के लिए आय थे और तीन दिन रुक चुके हम तो गर से नाट भी पड़ रहे थी कि जल्दी घर आओ लेकिन यहां रुकना लाजबी था तो भाया जैसे कि बहुत सारे फिल्ड में हमने गन यूज किये तो कहीं ना कहीं उसमें फालकल 0.177 भी था तो बहुत लोगों के मन में थोड़ा सवाल होगा तो उस चीज को आप किलियर करें कि फिल्ड में हमने जाले हैं तो फ्रैंकली अगर मैंने कई जगों पर यह चीज कही है आज भी मैं यहां पर चाहूंगा कि इस चीज को हम लोग रखे कि जब हम लोग एकुरेसी की बात कर करते हैं तो PX100 इस एकुरेट गर मर्डी शॉट कार्सनालिटी है लेकिन जहां पर पावर और इन सब चीज की बात करते हैं उसके लिए फालकन चुकि एरफोर्स कॉंडोर के प्लेटफॉर्म पर आप में देखा है फालकन का इपक्ट देखा है कि पत्थर कैसे तोड़ता ह है टाइस कैसे तोड़ता है कितनी लकड़ियों को छे सकता है तो स्टॉप्स यू हैब सीन और मैं तो हूंगा कि सारे गंस अच्छे होते हैं अक्सर यह कुछते लोग की स्टीवी जेना नेक्स 200 या स्टीवी स्नाइपर वर्सेस नेक्स 200 से बड़ा कॉंपेटिशन रहता है मेरा यह मानना है कि अगर आप टूली अगर एयर गणर है अगर आपको इसमें होबी है तो हर गन को अपने बच्चे के जैसे टीट करें जिस तरह गार्जियन के लिए यह बहुत मुश्किल होता है डिसाइड करना कौन अच्छा है कौन बच्चा मेरा करीबी प्यारा है और मुझे लगता है कि सब्सक्राइब कर लो चाहे आप बात कर लो की लार्जर टाइप के पैलेट जिसमें एकुरेट चल ले चाहे ईजी तू रिपेर ईजी तू मेंटेन पंप हैंड़ फ्रेंडली है एक सोस असी सीसी के करीब का उसका टैंक है अगर आपका पंप अच्छा हो तो साठ पंप में तो वह टॉप अप हो जाता है यह सब चीज अगर हम देखे तो पी एक संडेड अस्ती नब्यजार के गन जो इंपोर्टेट गन है उससे ज्यादा वैलू फर मरी है एक कुरेसी पी आप देखी रहे क्या है अगर ब्रेक बैरल की बात की जाए तो नाइट्रो पिस्टेन अगर आप ले ले तो एनेक्स-200 का अलग अपना यूज है अपने एक अलग उसका एक जगह है एश्टी वी कि स्नाइपर आई है नाइट्रो जो आई है स्नाइपर के नाम से इसको चला ही रहे हैं यह इसका भी इसके भी जल्वे आपने देखे ही देखे मैं आपसे जाना चाहूंगा आपके फिट्बाग क्या है इने ने ने उन करते हैं, और हम प्रवी नोग दोन दौन चाहिए सारे गन अच्छे हैं अगर मुझे टुइस्टेश टिंगर अच्छा लगता है तो मैं च्छा ले लूँगा अगर मुझे अपने अपने जरुवत के हिसाब से अलग अलग केटेगरीज है सारे गन अच्छा है जिस भी गन को आप लीजिए, क्रैक्टिस कीजिए, और लोग हैं कि जो 20 याड, 25 याड के ओपें साइट से धक्कन मार रहे हैं छोड़े छोटे, लोग आपने मिले, आप लोगों से देखें भी, हाँ, वो इंसिडेंट भी आप सेयर कर देता हूँ, एक इंसान थे हमारे पास बिलकुल 0-11 सुटर, मतलब गन कभी-कभी पकड़ते हैं, कभी-कभी नहीं पकड़ते हैं, उनको बताना पड़ा की रियर साइट, बैक साइट क्या है, क्या से हैं, अमानी कॉक करके उनको दिये, फिर भी वो छोटा टार्गेट हिट कर पाएं, पहले ही शॉट में पहले ही कोई भी गन हो, कोई भी गन हो, ठीक है, for that matter, अगर आप उसके साथ अच्छा समय प्रैक्टिस में ब्यक्त करते हैं, और आप उसके साथ अच्छा इम्मुनिशन यूज करते हैं, तो वो गन आपको किसी भी बहेंगी, ब्रांडेड या जो भी फेंटेसाइज करने वाली गन होती है न, उसके बराबर का वो आपको एकुरेसी, आप उसके अच्छा कर पाईएगा, मैं आपको एक छोड़ा सा इंसिडेंट एक नमबर ने बता दू, बता दू कि अभी तुरंत दो-तिन मही ने पहले, बतिसवी बिहार स्टेट राइफल, स्टेट राइफल मैच हुआ और मैं उपन साइट सूटर हूँ, लेकिन अपने कलब का मैंने बढ़ियां क्वालिटी का वाल्थर का टुटू एलार 50 मिटर प्रों में मैंने पीप साइट एडप्ट कर लिया, कि चलो इस पे जब उपन साइट पे इतना अच्छा है तो पीप साइट पे बहुत अच्छा कर लेंगे, लेकिन सारा दुर्दसा उसके हो गया, इवन क्रॉस फायर भी लगा, दूसरे के साइट, दूसरे के टार्गेट पे भी 50 याड पे हमार गया, मैंने मिश्टेक का दोखो हर, सारे चीज का सार यही निकल के आया, कि जो गन अच्छा हो, बुरा हो, सेकेंडरी हो, जिस तरह के सुटिंग और जिस तरह के गन का आपका साथ और प्रैक्टिस होता है, वही चीज आपके लिए ज्यादा परफेक्ट है, तो कौन अच्छा है, कौन बुरा है, इससे डिसकस करना यह है, सबसे बेस्ट गन यह वो है, जो आपके घर में अभी है, सेकेंड नेक्स सेकेंड नेक्स्ट गन वो है, जिसको आप अफॉर्ड कर सकते हैं, तो यह सबस्ट चीजे हैं लोग, लेकिन यूटूब है या तरह तरह के चीजे हैं, लोग देखके जो है, फॉलो करने के चेकर में, जो चीज आपके पास है, अगर आप उसके साथ प्रैक्टिस करते हैं, आपने देखा, 30-40 यार्ड ओपन साइट पर किस टाइप के इंपक्ट्स है, स्टीविन स्नाइपर का तो मतलब रिजर्ट,